शहर की एटीएम मशीनों में पट्टियां फंसाकर रुपए चुराने वाले एक अंतर्राज्यीय चोर को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपी मोहम्मद इश्तियाक उत्तर प्रदेश निवासी है और बड़ा ताजबाग परिसर में रहता था। आरोपी से नकद नौ हजार छह सौ रूपए और 21 लोहे की नई पट्टियों सहित करीब छत्तीस हजार रूपए का माल जब्त किया है। पुलिस रिमांड के बाद आरोपी को जेल भेज दिया गया। पूछताछ में आरोपी मोहम्मद इश्तियाक ने बताया कि कानपुर में कई लोग एटीएम में पट्टियां फंसाकर रुपए चुराने का काम करते हैं। उसने nagpur में यह फॉर्मूला आजमाया तो पुलिस के हत्थे चढ़ गया। आरोपी ने उत्तर प्रदेश से ही लोहे की पट्टियां लेकर आया था। उसने हुड़केश्वर क्षेत्र में एक एटीएम से करीब दो हजार रुपए निकाले थे। ब्राह्मणी कलमेश्वर निवासी दुर्गेश कोलमकर ने हुड़केश्वर थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। उन्होंने बताया कि गत 6 सितंबर को उन्हें ई सर्विलांस कंट्रोल रूम से सूचना मिली कि हुड़केश्वर के परिवर्तन चौक स्थित एक्सिस बैंक के एटीएम में कोई पट्टियां फंसाकर रुपए निकाल रहा है। वे सुपरवाइजर प्रीतम ठाकरे को सूचित कर एटीएम सेंटर पर पहुंचे। वह अज्ञात आरोपी करीब दो हजार रुपए निकालने में कामयाब हो गया था। जांच के दौरान पुलिस ने आरोपी मोहम्मद इश्तियाक को बड़ा ताजबाग इलाके में दबोचा। पहले वह इनकार करता रहा, लेकिन जब सख्ती बरती तो सब कुछ उगल दिया। आरोपी को 7 जुलाई को न्यायालय में पेश कर उसे एक दिन की पुलिस रिमांड पर लिया है। रिमांड में उसने बताया कि कानपुर में इस तरीके से ही लोग एटीएम मशीनों से पैसे चुराते हैं। वह यह तरीका आजमाने के 2 दिन पहले ही nagpur आया था। हुड़केश्वर पुलिस ने शिकायत मिलने के करीब 12 घंटे के बाद आरोपी को धर दबोचा है। वरिष्ठ थानेदार ज्ञानेश्वर भेदोड़कर के नेतृत्व में कार्रवाई की गई। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।